हेलो गाइस, मैं Aditya Dayal, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dayal classes में। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो सब्सक्राइब कर लो, जिससे आपको ऐसी मस्त वाली कंटेंट मिलती रहे। सो गाइस, आज हम लोग जानेंगे एक्सरसाइज 2.1 को कैसे सॉल्व करते हैं, और इससे रिलेटेड मैंने थोड़ी सी कॉन्सेप्ट दी थी प्रीवियस इंट्रो वाले पार्ट में। सो वो वाली बस थोड़ी सी कॉन्सेप्ट थी तो मैं अभी बता देता हूं, और वीडियो लास्ट तक देखना जिससे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है गाइस, सो इस क्वेश्चन में मेरे को क्या बोला था, एनसीईआरटी का 2.1 का क्वेश्चन था, बोल रहा था कि मेरे को नंबर ऑफ जीरोस बताना है ग्राफ देख के। सो मैंने कॉन्सेप्ट क्या बताया था, ग्राफ वाला जब भी क्वेश्चन आए ग्राफ से रिलेटेड क्या कॉन्सेप्ट था कि कोई भी कर्व एक्स एक्सिस को जहां जहां टच करेगा या कट करेगा उस पॉइंट को काउंट करेंगे और वही उसका जीरोस होगा। फॉर एग्जाम्पल, चलो भाई फट से देख लेते हैं। For example question number 1, ये क्या है, एक्स एक्सिस को कहीं पे भी कट कर रहा है? नहीं। सो ये क्या होगा, नो जीरोस, एक भी इसमें जीरोस नहीं है। मैंने बोला एक्स एक्सिस को कट या टच करना चाहिए। ये क्या, देखो ये वाला पार्ट वाई एक्सिस को कट कर रहा है, काउंट नहीं होगा। ये देखो एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, कितने जगह, एक जगह, तो यहां पे क्या होगा, 1 जीरोस। चीजें समझ में आ रही है। अब ये तीसरा वाला क्या है भाई, देखो यू शेप का है, ठीक है, एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर रहा है, सो हम लोग क्या बोलेंगे, 2 जीरोस। ठीक है गाइस, चीजें आपको एकदम समझ में आ रही है। कितने जीरोस होंगे यहाँ पे, 2 जीरोस। सारी चीजें समझ में आ रही है। अब आते हैं फोर्थ नंबर पे, ये क्या है सबसे इंपॉर्टेंट कि ये देखो 1 2 3 4, ये एक्स एक्सिस को 4 जगह कट कर रही है, तो इसके कितने जीरोस होंगे, 4 जीरोस। चीजें समझ में आ रही है। फिर इसके बाद आता है फिफ्थ और लास्ट वन। मैंने क्या बोला, कट और टच सब करना चाहिए। देखो यहां पे ये एक जगह कट कर रहा है 1, 2 टच कर रहा है 2 3, सो यहां पे क्या होगा, 3 जीरोस। सो गाइस, इसी के साथ हमारा एक्सरसाइज 2.1 हुआ फिनिश। और अगर कोई भी डाउट हो कोई भी चीज से रिलेटेड, सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलना। और गाइस आप प्लीज मुझे सपोर्ट करो, जिससे मैं ऐसी अच्छी कंटेंट बनाते रहूं, जिससे मुझको ऐसी अच्छी कॉन्फिडेंस मिलती रहे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और thank you for watching my video guys, bye bye, see you all and take care.